नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ। क्या पंजाब के बाद अब राजस्थान की बारी है? क्या पंजाब के बाद अब राजस्थान में भी कुछ बड़ा होने वाला है? क्या पंजाब के बाद अब राजस्थान में भी वही कुछ देखने को मिलेगा जो तीन से चार दिन पहले हम सबको पंजाब में देखने को मिला? क्या वही चीज़ होने वाला है जो पंजाब में हुआ, जो राजस्थान में अब वही चीज़ होने वाला है? मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि पंजाब में जो तस्वीरें आई, कैप्टन अमरिंदर का इस्तीफा हुआ, CharanjitSinghChanni नए मुख्यमंत्री बने, नवजोत सिंह सिद्धू जो चाह रहे थे वो उन्हें मिल गया। तो क्या पंजाब में, राजस्थान में भी यही कुछ होने वाला? और ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि प्रियंका गांधी की मौजूदगी में राहुल गांधी वहां पहुंचे और इन तमाम नेताओं से मुलाकातचीत हुई, वो भी सचिन पायलट से। तो क्या समझा जाए इसका मतलब यही कि क्या अब पंजाब के बाद राजस्थान में कुछ बड़ा होने वाला है? क्या अशोक गहलोत की छुट्टी होने वाली है? क्या उन्हें भी कहीं इस्तीफा तो नहीं देना पड़ेगा? क्या वाकई में सचिन पायलट के साथ राहुल गांधी और प्रियंका गांधी आएंगे? क्या उनका समर्थन करेंगे? ये बहुत बड़ा सवाल है। और इतना ही नहीं, सचिन पायलट के जो समर्थक है, जो गुट है, उनके कार्यकर्ताओं ने भी ये समर्थन जताया था कि कहीं ना कहीं सचिन पायलट को सीएम बनाया जाए, उन्हें मुख्यमंत्री बनाया जाए, ये आवाज़ें उठी थी। तो ये बहुत बड़ी खबर है इस वक्त की, और वो यही कि सचिन पायलट से मुलाकात कर रहे हैं राहुल गांधी, प्रियंका गांधी भी वहाँ पे मौजूद हैं और सवाल तरह तरह के खड़े किए जा रहे हैं। इस बीच में अब सब तमाम लोगों को इस बात का जो है इंतज़ार है कि आखिर अशोक गहलोत का क्या रुख रहेगा। सोनिया गांधी उनसे बातचीत कर रही हैं, तो क्या आज जो हमारे दिग्गज नेता हैं, जो आला कमान हैं, क्या उनका वैल्यू कम होता जा रहा है? क्योंकि पंजाब में भी यही देखने को मिला, आ, क्योंकि कैप्टन अमरिंदर और सोनिया गांधी की बातचीत हो रही थी, उनकी चली नहीं। प्रियंका गांधी और राहुल गांधी से नवजोत सिंह सिद्धू की मुलाकात हो रही थी और देखा आपने कि तस्वीरें क्या आई। तो क्या ये मान लिया जाए कि अब congress पार्टी में सोनिया गांधी का वो वजूद नहीं रहा? क्या ये भी मान लिया जाए कि क्या congress में अब आलाकमान का कोई वजूद नहीं रहा? और क्या ये भी मान लिया जाए कि congress में किसी वरिष्ठ नेता का अब कोई वैल्यू नहीं? और क्या वाकई में ये भी मान लिया जाए कि राहुल गांधी जो नई फौज की टीम तैयार की है उस पर चलना चाहते हैं? अब देखना होगा कि आखिर congress की तस्वीरें क्या रहती हैं और राजस्थान में क्या होता है। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहें SPN9news। नमस्कार।